दोस्तों, जो मैं आपके सामने नाम लेने जा रहा हूँ ये किसी इंट्रोडक्शन के मोहताज नहीं है। Kannada superstar Puneeth Rajkumar, TV actor Siddharth Shukla, Indra Kumar जिन्होंने वांटेड फिल्म में काम किया था, श्रीदेवी जी, इन सब की मौत जो है वो Heart attack के कारण हुई है। एक बहुत बड़ा नाम सौरव गांगुली जी, जिनको जनवरी 2021 में Heart attack आया, समय रहते उनको अस्पताल ले जाया गया, उनका इलाज ठीक समय पे शुरू हो गया और उनकी जान बचा ली गई। अब बड़ा सवाल दोस्तों ये उठता है कि क्यों यंग एज में, इतनी कम उम्र में Heart attack के कारण मौतें हो रही हैं, उसके पीछे कारण क्या है? क्या ऐसा कुछ बदल गया कि यंग एज में ही लोग Heart attack से जाने लगे? पहले ये कहा जाता था कि साठ, पैंसठ, सत्तर के बाद लोगों को Heart attack होता है, लेकिन अभी इतनी कम उम्र में, इवन ट्वेंटीज़ में लोगों को Heart attack होने लगे हैं, तो इसका कारण क्या है? इस video में हम यही समझने की कोशिश करेंगे और मैं आपके साथ वो कारण बताऊंगा और आप दंग रह जाएंगे कारण सुन के कि ये कारण वो है जो सब हमारे हाथ में है। लेकिन उससे पहले मैं आपको कारणों तक लेके जाऊं, मैं थोड़ा सा Heart attack के symptoms के बारे में और कौन सी बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए अगर आप किसी मरीज़ को Heart attack आता देखें और अगर आप उसको पहचान लें Heart attack के लक्षणों के आधार पे, तो आपको क्या ज़रूरी कदम उठाने चाहिए सो that समय रहते आप उस मरीज़ की जान बचा सकते हो। और एक गोल्डन रूल है कि अगर दो घंटे के अंदर अंदर मरीज़ को अस्पताल पहुंचा दिया जाए तो ज़्यादातर Heart attack के मरीज़ों की जान बच जाती है। तो बात कर लेते हैं कि आप पहचानेंगे कैसे कि किसी मरीज़ को Heart attack आ रहा है या Heart attack के लक्षण या symptom क्या है। सबसे पहला लक्षण होता है मरीज़ को तेज़ छाती में दर्द होता है और जनरली मरीज़ छाती पे हाथ रख लेता है और ये दर्द जो है ये बाएं कंधे में और नीचे हाथ तक भी आता हुआ महसूस होता है। कई बार ये जबड़े में भी मरीज़ को दर्द होता है, उसको वीकनेस, कमज़ोरी, बेचैनी, उल्टी का मन, ये सारी चीज़ें होने लगती हैं और उसको ठंडे पसीने आते हैं, बहुत ज़्यादा पसीना आता है मरीज़ को बिना किसी कारण के। और इसके साथ साथ उसको ये Epigastric pain या पेट के ऊपरी हिस्से में भी दर्द हो सकता है और ये दर्द ऊपर की तरफ आता हुआ महसूस होता है। उसके साथ साथ मरीज़ को सांस लेने में दिक्कत होती है, उसको लगता है मेरा दम घुट रहा है और सांस लेने में परेशानी होती है और मरीज़ कई बार ज़मीन पे गिर जाता है अगर वो खड़ा हो तब, और बेहोशी की हालत में भी चले जाता है। तो ये कॉमन symptom है। अगर ऐसा कभी किसी मरीज़ को होता है तो आपको फटाफट उस मरीज़ को सीधे ज़मीन पे लिटा देना चाहिए और आपको ध्यान से देखना चाहिए कि उसकी सांस चल रही है या नहीं चल रही है। उसका यहाँ पे ये कैरोटिड आर्टरी या, या आपकी रेडियल पल्स से उसकी पल्स चेक करें और फ़ौरन सबसे पहले Ambulance को फ़ोन करा दें सो that समय रहते Ambulance पहुँच जाए। और मरीज़ को आप एक aspirin की टैबलेट पानी में घोल के पिला सकते हैं अगर मरीज़ होश में है या उसकी नब्ज़ चल रही है और मरीज़ को सांस आ रही है। लेकिन अगर मरीज़ बेहोश हो जाता है या आपको लगता है कि नहीं मरीज़ को सांस भी नहीं आ रही है, तो बिना देर किए आप उसका सीपीआर शुरू कर दीजिए। सीपीआर कैसे होता है कि जो आपका हाथ है आपको दोनों को आपको ऐसे रखना चाहिए इस तरीके से कि आपका ये जो हथेली है मरीज़ के छाती पे लगनी चाहिए और दोनों बाएं आप सीधी रख के उसको आप कंप्रेशंस देना शुरू करें। एक मिनट में लगभग 100 से 110 तक आपको कंप्रेशंस देने हैं, बिना रुके कंप्रेशंस करते रहें और हर 20 से 30 कंप्रेशन के बाद दो बार मरीज़ को मुंह से आप सांस फूंक दें और ध्यान रखें कि उस समय मरीज़ की नाक बंद कर लें और ये सिलसिला जब तक जारी रखें जब तक Ambulance ना आ जाए। अगर Ambulance समय रहते आ जाती है और आपने मरीज़ को दो घंटे के अंदर अंदर अस्पताल पहुंचा दिया तो इस मरीज़ की जान बच सकती है। मोर देन 90% केसेस में मरीज़ों की जान बच जाती है अगर वो समय रहते इलाज के लिए अस्पताल में पहुंच जाते हैं। और जो ऊपर मैंने सारे आपको नाम लिए थे उसमें सिर्फ सौरभ गांगुली जी खुशकिस्मत थे कि जिनको समय रहते अस्पताल भेज दिया गया और उनकी जान बच गई। बाकी सारे लोगों में इलाज में देरी हुई थी। अब दोस्तों बात करते हैं कि कारण क्या है, कि ऐसा क्या बदल गया कि इतनी कम उम्र में 40-40 साल की उम्र के लोग, 20-20, 25-25 साल की उम्र के लोगों को Heart attack हो रहा है। मैंने खुद एक लड़के को देखा था एक बार एक अस्पताल में, 28 साल की उम्र, जिम करके आया और पता लगा कि ही इज़ नो मोर। तो ये क्या है, जिम से इसका क्या संबंध है? क्या वाकई जिम कारण बन रहा है इन हार्ट अटैक्स का, या इसके पीछे कुछ और भी कारण है? जिम भी एक कारण है जो मैं आपको बताने वाला हूँ आगे कि क्यों जिम कारण है। उसके पहले मैं आपको बता देता हूँ जो बेसिक कारण है उसके। एक तो हमारा खान पान का जो तरीका है वो बदल गया है। हम नेचुरल भोजन छोड़ के हम बनावटी खाने की तरफ चले गए। हमें घर का खाना अच्छा नहीं लगता, हमें बाहर का, होटल का जंक फूड ज़्यादा पसंद आते हैं। और जो जंक फूड है, जो कोल्ड ड्रिंक्स हैं, जिस तरह की चीज़ें, इन सब में नमक बहुत ज़्यादा होता है, कोल्ड ड्रिंक में मीठा बहुत ज़्यादा होता है, रिफाइंड शुगर का हम बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, तो रिफाइंड शुगर ब्लड शुगर बढ़ाता है। जो जंक फूड है उनमें नमक ज़्यादा होता है, फ्राइड ज़्यादा खाते हैं तो उसमें नमक अगर ज़्यादा होगा तो नमक ब्लड प्रेशर को बढ़ाने का काम करता है। और जो हम चिकना ज़्यादा खाते हैं, बहुत ज़्यादा फ्राइड खाते हैं, बाहर के खानों में बहुत ज़्यादा चिकना होता है और हमें पता भी नहीं होता कि उसमें किस तरह का तेल या रिफाइंड या ऑयल इस्तेमाल किया गया है, तो वो एक कारण बनता है। जो सैचुरेटेड फैट्स हैं वो फैट का कंटेंट बढ़ा देती हैं खून के अंदर, जिसकी वजह से कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ जाती है। अब ये कोलेस्ट्रॉल खून की नसों में, जो आर्टरीज़ में जो खून लेके जाती हैं हार्ट की तरफ को, जिनको कोरोनरी आर्टरीज़ कहते हैं, उनके अंदर कोलेस्ट्रॉल के डिपॉजिट्स बन जाते हैं और ये डिपॉजिट्स आगे जो है ना रास्ता पतला करने लगते हैं। और फिर अगर स्मोकिंग करने लगे, ख़ासतौर से ग्लैमर्स की दुनिया में स्मोकिंग का बहुत ज़्यादा चलन है, यंग एज में आजकल छोटे छोटे बच्चे, स्कूल कॉलेज के बच्चे स्मोकिंग शुरू कर देते हैं। ये एक बड़ा कारण है Heart attack का, क्योंकि जो स्मोकिंग है ये सबसे बड़ा दुश्मन है। ये आर्टरीज़ की जो अंदर की लेयर है उसको मोटा कर देता है, वहाँ पे इंजरी कर देता है, जिसकी वजह से वहाँ पे ब्लड का थक्का जमने का खतरा बढ़ जाता है। तो अगर ब्लड का थक्का भी बन गया, कोलेस्ट्रॉल भी जमा हो गया, तो आगे खून की सप्लाई कम हो जाएगी और जब आगे खून की सप्लाई पूरी तरह से नहीं जा पाती, इसी को Heart attack कहते हैं। तो जो कोरोनरी आर्टरीज़ हैं उसमें जब ब्लॉकेज हो जाता है, यही Heart attack का कारण होता है। इसके अलावा दोस्तों हम एक्सरसाइज नहीं करते और करते हैं तो बहुत ज़्यादा करते हैं, ये एक बड़ा कारण होता है। तो ब्लड शुगर को ना बढ़ने दें, नमक ज़्यादा ना खाएं, चिकना तला भोजन कम से कम खाएं, बाहर का खाना बंद करें, कभी-कभी खाएं कोई बात नहीं है, लेकिन घर का बना साफ़ सुथरा हरी सब्जियां, दालें ये ज़्यादा खाएं। फ़िश आप खा सकते हैं, लेकिन रेड मीट के इस्तेमाल से बचें। तो ये तो होगी खान पान की बात। अब हम आते हैं कि भाई ग्लैमरस दुनिया में ये हमारे सुपरस्टार्स में, हीरो में ये Heart attack क्यों हो रहे हैं। और जैसे मैंने पहले कहा था कि जिम इसका कारण है, तो जिम एक कारण हो सकता है। दो वजहें हैं। पहली वजह यह है कि जिम में आपका ट्रेनर आपकी बॉडी को उतना ज़्यादा स्ट्रेच करा देता है कि शायद आपका स्टेमिना उतना नहीं है और आपके ऊपर बहुत ज़्यादा बोझ डाल देता है, क्योंकि हार्ट की कैपेसिटी है। जब आप जिम करना शुरू करते हैं हार्ट रेट एक लेवल तक बढ़ता है और ब्लड प्रेशर भी एक लेवल तक बढ़ता जाता है। लेकिन अगर वो सारे कारक हैं, मान लो कोलेस्ट्रॉल बढ़ा है या डिपॉजिट्स हैं वहाँ पे, या स्मोकिंग करते हैं वहाँ पे इंजरी है और आगे रास्ता नैरो है, और जब ज़्यादा हम वर्कआउट कर रहे हैं और हार्ट पे प्रेशर ज़्यादा पड़ रहा है और प्रेशर से वो ब्लड जा रहा है उस आर्टरी के अंदर, तो वहाँ पे इंजरी या क्लॉट जमने के चांसेज बढ़ जाते हैं। तो एक तो कारण ये हो सकता है। इसलिए आप लिमिटेड एक्सरसाइज करें, अपने वजूद से ज़्यादा एक्सरसाइज ना करें। ब्रिस्क वॉकिंग सबसे अच्छा माना गया। आप 30 मिनट रोज़ सिर्फ टहलिए ते, तेज़ कदमों से, आपका कार्डियक एक्सरसाइज इससे अच्छा कुछ भी नहीं है। आप ट्रेडमिल पे भी कर सकते हैं, लेकिन जो बहुत हैवी वेट लिफ्टिंग है, जो चलन है अपने बदन को, बॉडी मास को दिखाने का, बहुत चौड़ा सीना दिखाने का, और देखिए ज़रूरत भी है ग्लैमरस दुनिया में, लेकिन लिमिट में, जहाँ से लिमिट क्रॉस होती है ये Heart attack का कारण बनते हैं। एक तो ये कारण है। दूसरा बड़ा कारण क्या है कि आपके जो जिम ट्रेनर हैं कई बार आपको कहते हैं कि जी आपको प्रोटीन्स लेने पड़ेंगे, और प्रोटीन्स को एब्जॉर्ब करने के लिए वो खुद भी प्रोटीन देते हैं अपने पास से, हमें नहीं पता उसमें कोई स्टेरॉइड होता है नहीं होता है। तो प्रोटीन अच्छी बात है, खाना चाहिए, लेकिन उस प्रोटीन को एब्जॉर्ब कराने के लिए, मसल मास को बढ़ाने के लिए वो एक चीज़ और दे देते हैं। और जो मैंने देखा है खुद, मैं एक ज़माने में एक जिम के नीचे मेरी क्लिनिक हुआ करता थी और वहाँ पे लोग आते थे डेकाडोराबोलिन के इंजेक्शन लगवाने, और मैं उनको मना भी करता था कि भाई इसका नुकसानदेह होगा, बट उनको कंपटीशन में जाना है। तो डेकाडोराबोलिन जो स्टेरॉइड्स है वो बहुत नुकसानदेह है। वो मसल्स को तो गेन करा देता है, प्रोटीन को तो एब्जॉर्ब करने में मदद करता है, लेकिन ये Heart attack का कारण भी बनता है, क्योंकि आपके बॉडी का जो मेटाबॉलिक फंक्शन है वो बदल जाता है। अब क्योंकि जब ये स्टेरॉइड्स Heart attack का कारण बनते हैं तो ये भी एक वजह होगी शायद जिम में जाने वाले लोगों को Heart attack इसलिए आता हो। अब बात करते हैं कि भाई जो सेलिब्रिटीज़ हैं जो ज़्यादा जिम भी नहीं करते होंगे उनमें क्या कारण होगा। उसमें एक वजह हो सकती है botox का treatment. आपने खबर भी सुनी होगी जिन दिनों श्रीदेवी जी का देहांत हुआ था, होटल में वो पाई गई थी, तो शुरुआती खबरें इस तरह की आई थी कि वो botox का इस्तेमाल करती थी। तो botox भी जो है जब लगाया जाता है तो वो चेहरे की झुर्रियों को कम कर देता है, क्योंकि जब botox लगाते हैं तो जो मसल्स को कॉन्स्ट्रिक्ट कर देता है, यानी कि थोड़ा सा टाइट कर देता है, इसको उनको टाइट कर देता है। अब जो इफेक्ट ये मसल्स पे डालता है वही इफेक्ट आर्टरीज पे भी आता है। तो अगर ये वो वहाँ पे आर्टरीज कॉन्स्ट्रिक्ट होंगी तो नैरो हो जाएंगी और जिसकी वजह से ब्लड की सप्लाई कम होगी। अगर ज़्यादा दिनों तक ज़्यादा मात्रा में botox लिया जाए तो ये भी एक कारण बन सकता है Heart attack का। उसके अलावा दोस्तों, क्योंकि आपके ऊपर काम का बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है, हम ऐसी दौड़ में लगे हैं कि मैं सबसे ज़्यादा कमाने वाला बन जाऊं, मैं सुपरस्टार मैं बनूंगा, मैं दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनूंगा, मेरे पास सबसे लंबी गाड़ी होगी। ये जो सोच है आपकी, अच्छी बात है, एम्बिशंस होनी चाहिए, लेकिन बहुत ज़्यादा उतनी एम्बिशंस कि आप अपने शरीर को ही तकलीफ़ देने लगे। तो आप जब ज़्यादा डिमांडिंग हो जाते हैं तो आपको चिंता बढ़ती है, आपको एंजाइटी होती है, आपको स्ट्रेस होने लगता है और स्ट्रेस हार्मोन्स रिलीज़ होते हैं। ये भी एक कारण बनते हैं Heart attack का या आर्टरीज़ को नैरो करने का। उसके अलावा आप जब देर तक काम करते हैं, आपका शेड्यूल कोई नहीं है, आप समय पर खाते नहीं हैं, समय पर सोते नहीं हैं, अगर आप आठ घंटे, सात से आठ घंटे की नींद पूरी नहीं करते हैं तो ज़्यादा जागने से भी जो आपके यहाँ पे एक ग्लैंड है जहाँ से सेरोटोनिन निकलता है, अगर इसका इम्बैलेंस होता है तो ये भी Heart attack का कारण बन सकता है। क्योंकि जब नींद पूरी नहीं होगी तो आपको इरिटेशन बढ़ेगा, एंजाइटी होगा, आप मरीज़ डिप्रेशन में भी जा सकता है। तो ये कुछ बातें थी जो मुझे लगा आपको बतानी चाहिए, क्योंकि अभी जो लास्ट वीक पुनीत राजकुमार जी का निधन हुआ तो एकदम से मुझे ख्याल आया कि नहीं, लोगों को इसके बारे में बताना चाहिए, जागरूक करना चाहिए। तो एक तो जब भी Heart attack किसी को होता है उसको समय पे लक्षणों को पहचान लें, घर पे ही ये शुरू कर दें जो आपका प्राइमरी treatment है या जो प्राइमरी प्रिवेंटिव चीज़ें आप कर सकते हैं सीपीआर से लेके या aspirin देने से, और Ambulance को फटाफट बुला लें सो that समय रहते मरीज़ को अस्पताल में पहुंचाया जा सके और उन चीज़ों से बचें जो आपके शरीर को नुकसान पहुंचाती हैं। अपने वज़न को कंट्रोल रखें, शुगर को कंट्रोल रखें, नमक की मात्रा ज़्यादा ना खाएं, चिकना भोजन बहुत ज़्यादा ना करें, एक्सरसाइज करें लेकिन लिमिट में करें, तो आप अपने आप को बचा सकते हैं। और उसके अलावा लहसुन का आप इस्तेमाल करें जो कोलेस्ट्रॉल को मदद करता है कम करने में। उसके अलावा आप अदरक का इस्तेमाल करें, ये चीज़ें कोलेस्ट्रॉल को कम करती हैं और बाकी जो आपकी हरी सब्जियां हैं उन सब का ज़्यादा इस्तेमाल करें। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको video पसंद आया होगा। थोड़ा video लंबा हो गया है लेकिन ज़रूरी था। तो अगर video आपको पसंद आया हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट ज़रूर करें और लोगों को शेयर करना ना भूलें। ये जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचनी चाहिए। बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा लें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।